Welcome to GK classes. So आज हम स्टैटिक्स का नेक्स्ट एपिसोड डिस्कस करेंगे और अभी तक आपने इसके पहले के एपिसोड नहीं देखे हैं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां पर जाकर देख सकते हैं, या फिर आप हमारे TELEGRAM CHANNEL official GK classes में भी जाकर सारे क्लासेस जो हैं वो देख सकते हैं। और जैसा कि मैंने पहले भी आपको बोला है कि ये क्वेश्चन आपको किसी भी एग्जाम को क्रैक करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, क्योंकि इसमें जो history हो गया, geography, politics, economics and even science भी, उसके भी क्वेश्चन जो है मैं डेली आपको कराती हूँ। और ये सारे क्वेश्चन जो है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए ये सीरीज़ मैं लेकर आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। और इस क्लास की पीडीएफ जो है आप हमारे TELEGRAM CHANNEL official GK classes, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहां पर जाकर ज्वाइन हो सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए आज का पहला क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन is, असत्य को पहचानिए। तो देखिए आपको इसमें गलत वाला बताना है। तो इसमें जो है चार ऑप्शन है, बट ये चार ऑप्शन नहीं चार क्वेश्चन है, इसीलिए मैंने इसको लिया है, क्योंकि ये एक एक क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में आपने देखा होगा कि एक ना दो इसमें से पूछता ही है। तो देखिए सबसे पहले कि चार बौद्ध संगति हुई थी, वो मैं आपको एक ट्रिक के थ्रू बताती हूँ कि आप याद रखेंगे कि कहाँ पर हुआ था। तो देखिए चार बौद्ध संगति का ट्रिक है रावा, रावा पाका, आप इसे याद रख सकते हैं, या फिर आपने भी कोई निमोनिक्स बनाया होगा, निमोनिक्स, तो उससे भी आप इसको याद कर सकते हैं। तो देखिए रावा इससे हो गया, रा से हो गया राजगृह। जो पहली, ये पहली बौद्ध संगति है वो कहाँ पर हुई थी? राजगृह। एंड वी ए से हो गया वैशाली, वैशाली हो गया। एंड पी ए से हो गया पाटलिपुत्र। एंड के ए से हो गया कुंडलवन कश्मीर। तो देखिए आप इसे आराम से याद कर सकते हैं। और ये वन टू थ्री एंड फोर। तो पहली संगति जो है रावा से हो गया राजगृह, वी ए से हो गया वैशाली, पी ए से हो गया पाटलिपुत्र एंड के ए से हो गया कुंडलवन कश्मीर। तो पहली बौद्ध संगति राजगृह में हुई थी, दूसरी वैशाली में हुई थी, तीसरी पाटलिपुत्र में हुई थी एंड चौथी जो है कुंडलवन कश्मीर में हुई थी। तो ये आप निमोनिक्स याद रख सकते हैं, ये ट्रिक, या फिर आपने भी जो बनाया होगा आप उससे भी इसको याद कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले ये सारे क्या हैं, अध्यक्ष हैं, तो आपको इसमें से गलत वाला बताना है। तो जो पहली बौद्ध संगति हुई थी उसके जो अध्यक्ष कौन थे? महाकश्यप, ये एकदम करेक्ट है इसमें, महाकश्यप जो इसके अध्यक्ष थे। एंड दूसरी दू, और ये पहली वाली कहाँ पर हुई थी? पहली वाली हुई थी राजगृह में, जो अभी मैंने आपको बताया। एंड दूसरी बौद्ध संगति जो है ये सब्बा कमीर में हुई थी, ये भी एकदम करेक्ट है। एंड ये कहाँ पर हुआ था? वी ए से याद रखिएगा वैशाली, रावा पाका तो वैशाली। एंड तीसरी बौद्ध संगति ये कहाँ पर हुई थी? तो ये हुई थी पाटलिपुत्र में और इसके अध्यक्ष थे मोगलीपुत्र तिस, ये भी एकदम सही है। और ये किसके शासन काल में हुई थी? तो सम्राट अशोक, सम्राट अशोक जो है शासक थे, तो उन्हीं के समय पर ये हुई थी। तीसरी वाली भी एकदम करेक्ट है। एंड चौथी, चौथी मैंने आपको बताया कहाँ पर हुई थी, कुंडलवन कश्मीर, जो लास्ट में था, के ए कुंडल, कुंडलवन कश्मीर, यहीं पर जो है चौथी बौद्ध संगति हुई थी। और इसके अध्यक्ष इसमें, इसमें लिखा है अश्वघोष, ये गलत है क्योंकि अश्वघोष जो है ये उपाध्यक्ष थे। अश्वघोष जो है उपाध्यक्ष थे, ना कि अश्व, ना कि अध्यक्ष, इसलिए ये गलत हो गया। तो चौथी बौद्ध संगति के जो हैं अध्यक्ष कौन थे, तो वो थे वसुमित्र। अगर यहाँ पर वसुमित्र लिखा होता तब ये करेक्ट होता, बट ये अध्यक्ष नहीं उपाध्यक्ष हैं अश्वघोष, और अध्यक्ष कौन है, वसुमित्र, इसीलिए ये गलत हो गया है। और ये तो इसमें का राइट आंसर होगा ये, क्योंकि गलत वाला पूछा है। और चौथी बौद्ध संगति जो है कुंडलवन कश्मीर में हुई थी और उसके उपाध्यक्ष अश्वघोष थे एंड अध्यक्ष वसुमित्र थे। और किसके शासनकाल में हुआ था ये भी पूछता है, इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं बता रही हूँ आपको। कुषाण शासक, कुषाण शासक कनिष्क, उनके समय पर जो है उस टाइम पे शासक कौन थे, कुषाण शासक कनिष्क, उन्हीं के समय पे जो है चौथी बौद्ध संगति जो है कुंडलवन कश्मीर में हुई थी। अध्यक्ष, अध्यक्ष हैं इसके वसुमित्र एंड उपाध्यक्ष हैं इसके अश्वघोष। तो ये था इसका राइट आंसर। और वीडियो पसंद आए तो आप इसे स्टडी से related Facebook group, WhatsApp group में जरूर शेयर किया करो, सो that दूसरे लोगों को, दूसरे लोग जो एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उन्हें भी इसका बेनिफिट मिल सके। एंड क्वेश्चन नंबर टू, जैन धर्म के संदर्भ में असत्य को पहचानिए। देखिए आपको जैन धर्म के बारे में ये चार क्वेश्चन है, उसमें आपको बताना है कि कौन सा गलत है, गलत वाला बताना है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि जो जैन धर्म है, देखिए जैन धर्म जो है उसके पांच महाव्रत हैं। पांच महाव्रत हैं, कौन कौन से हैं? सत्य है, अहिंसा, सत्य हो गया, अहिंसा हो गया, अस्तेय हो गया। ये क्या है? ये पांच महाव्रत हैं। अस्तेय, सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह, अपरिग्रह, अपरिग्रह हो गया, एंड एक है ब्रह्मचर्य। मैं यहां लिख देती हूं ब्रह्मचर्य। तो ये जो है जैन धर्म के पांच महाव्रत हैं, सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह एंड ब्रह्मचर्य। और जो जैन धर्म है, जो जैन धर्म है उसके जो जैन साहित्य है उसको क्या कहा जाता है? तो जैन साहित्य को जो है आगम कहा जाता है। ये भी याद रखिएगा, जो जैन साहित्य है उसे क्या कहा जाता है? आगम। जैन साहित्य को आगम कहा जाता है। तो चलिए अब हम ऑप्शन देखते हैं और उसमें देखते हैं कि गलत वाला कौन सा है।
मैंने आपको बताया कि जैन धर्म में पांच महाव्रत हैं, ये एकदम करेक्ट है, सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह एंड ब्रह्मचर्य। एंड बी सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान तथा सम्यक चरित्र, ये त्रिरत्न है, ये भी एकदम करेक्ट है। एंड जैन साहित्य को संगम कहा जाता है। तो मैंने आपको बताया कि जो जैन साहित्य है उसके संगम को आगम कहा जाता है, तो ये क्या हो गया, गलत हो गया, क्योंकि जो संगम दिया हुआ है ये संगम किसे कहा जाता है, तो जो तमिल कवि हैं, तम, तमिल कवियों के साहित्य को, तमिल कवियों के साहित्य को क्या कहा जाता है, संगम, याद रखिएगा। और जैन साहित्य को क्या कहा जाता है, आगम। तो इसीलिए जो है ये इसमें करेक्ट होगा, क्योंकि आपसे गलत वाला पूछा है। एंड डी जैन धर्म कल्प सूत्र की रचना भद्रबाहु ने की है, ये भी करेक्ट है। तो गलत वाला पूछा है तो गलत कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी जैन साहित्य को संगम कहा जाता है, ये इसमें गलत है, क्योंकि जैन साहित्य को क्या कहा जाता है, आगम एंड संगम कहा जाता है तमिल कवियों के साहित्य को। अब next question, question number three, इसमें भी आपको जो है रॉन्ग वाला बताना है, असत्य को पहचानिए। तो इसमें जो गलत है वो बताना है, बाकी तीन सही होंगे और एक गलत है। तो सबसे पहला जो है ऑप्शन नंबर ए, सांख्य दर्शन के प्रवर्तक कपिल मुनि है, ये एकदम करेक्ट है, क्योंकि सांख्य दर्शन है उसके प्रवर्तक जो है कपिल मुनि ही है। एंड बी वैशेषिक दर्शन के प्रवर्तक कणाद हैं, ये भी करेक्ट है। एंड सी विशिष्ट, विशिष्ट अद्वैतवाद के समर्थक रामानुजाचार्य हैं, ये भी सही है, क्योंकि जो विशिष्ट अद्वैतवाद हैं उसके समर्थक जो हैं रामानुजाचार्य हैं। और अभी जो हाल ही में जो है रामानुजाचार्य जी की जो मूर्ति है, जो उनकी स्टैचू है, वो कहाँ पर बनाई गई है, हैदराबाद, हैदराबाद में बनाई गई है, मैंने आपको बताया था। और इसका क्या नाम है, स्टैचू ऑफ इक्वालिटी। इस मूर्ति का नाम याद रखिएगा क्योंकि ये जरूर पूछा जाएगा, स्टैचू ऑफ इक्वालिटी। अगर ये क्वेश्चन पूछे कि स्टैचू ऑफ जो इक्वालिटी है वो कहाँ पर स्थित है, तो वो है हैदराबाद में है। एंड 216 फीट जो है ये मूर्ति की ऊंचाई कितनी है, 216 फीट। और जो स्टैचू ऑफ इक्वालिटी है, रामानुजाचार्य जी की जो मूर्ति है, उसका संबंध किससे है, तो समानता के त्योहार से, समानता का जो फेस्टिवल होता है उसी से रिलेटेड है। तो याद रखिएगा विशिष्ट अद्वैतवाद के समर्थक रामानुजाचार्य हैं, इनकी मूर्ति जो है हैदराबाद में 216 फीट ऊंची, जिसका नाम क्या है, स्टैचू ऑफ इक्वालिटी, जो कि समानता का त्योहार, तो ये भी एकदम करेक्ट है। एंड डी अद्वैतवाद के समर्थक जैमिनी हैं, ये इसमें गलत है क्योंकि जैमिनी जो है वो पूर्व पूर्व जो मीमांसा है, देखिए पूर्व मीमांसा, जो पूर्व मीमांसा है उसके समर्थक कौन है? तो उसके समर्थक हैं जैमिनी। बट इसीलिए गलत दिया है क्योंकि अद्वैतवाद के समर्थक कौन है? अद्वैतवाद के जो समर्थक हैं वो हैं शंकराचार्य। इसका मैं आपको यहाँ बता रही हूँ शंकराचार्य। शंकराचार्य जो हैं वो अद्वैतवाद के समर्थक हैं। एंड शंकराचार्य जी की जो मूर्ति है, स्टैचू है, वो हाल ही में उत्तराखंड के जो केदारनाथ में इनकी प्रतिमा को स्थापित की गई है। तो ये भी याद रखिएगा कि शंकराचार्य की जो मूर्ति है वो कहाँ पर स्थापित स्थापित की गई है? तो उत्तराखंड के केदारनाथ में। और अद्वैतवाद के समर्थक शंकराचार्य हैं। तो ये इसलिए इसमें करेक्ट होगा क्योंकि गलत वाला पूछा है। एंड जैमिनी का याद रखिएगा पूर्व मीमांसा के समर्थक। तो इसका राइट आंसर होगा option number D. Next question, question number four, सत्य को पहचानिए। आपको इसमें बताना है कि कौन सा वाला राइट है, रॉन्ग वाला नहीं पूछा है इसमें, ध्यान दीजिएगा, असत्य वाला नहीं, क्योंकि मैं असत्य वाला ही क्वेश्चन बहुत दिन से करा रही हूँ, इसलिए क्वेश्चन को भी एग्जाम में ऐसे ही स्टार्टिंग से अगर सारे क्वेश्चन राइट राइट वाला पूछता है तो ऐसा नहीं कि पूरे क्वेश्चन में सही वाला ही पूछेगा। तो इसलिए क्वेश्चन को पहले सबसे ध्यान से पढ़िए कि राइट वाला पूछा है या रॉन्ग वाला पूछा है। तो इसमें पूछा है सत्य को पहचानिए। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको इसको समझा देती हूँ, फिर हम ऑप्शन में देखेंगे। देखिए कि अगर जो है जीडीपी में से जो है घिसावट घटाने पर, देखिए जीडीपी, जीडीपी में से जो घिसावट है जिसको बोलते हैं डेप्रिशिएशन, उसको अगर हम घटाएंगे तो क्या प्राप्त होगा? एनडीपी। तो जीडीपी में से जो है अगर मान लीजिए कि जी का मतलब हो गया ग्रॉस, जी का मतलब हो गया ग्रॉस एंड एन का मतलब हो गया नेट, नेट। तो क्या है कि अगर जो है ग्रॉस, यहाँ पर देखिए अगर ग्रॉस से जो है नेट निकालना है, अगर हमको ग्रॉस से नेट निकालना है तो क्या घटाएंगे? तो हमको क्या करना पड़ेगा? डेप्रिसिएशन को। अगर आप डेप्रिसिएशन को घटाना पड़ेगा ग्रॉस में से नेट निकालने के लिए, तो अगर ऐसा क्वेश्चन पूछे कि मान लीजिए कि ग्रॉस से नेट निकालना है तो क्या घटाओगे? तो याद रखिएगा ग्रॉस से नेट निकालना है तो डेप्रिसिएशन को, डेप्रिसिएशन को हिंदी में बोलते हैं घिसावट, उसको घटाना पड़ेगा। तो ये इसलिए याद रखिएगा ये पॉइंट। एंड दूसरा कि अगर मान लीजिए कि जो जीएनपी है उसे भी मैं समझा दे रही हूँ, जीएनपी, एन का मतलब हो गया नेशनल, राष्ट्रीय जिसे हिंदी में बोलते हैं नेशनल। एंड मान लीजिए कि जीएनपी में से अगर विदेश, विदेशों से जो प्राप्त आय है उसको जोड़ने पर क्या प्राप्त होगा? ये क्वेश्चन पूछे कि जोड़ने पर प्राप्त होगा कि घटाने पर। जो जीडीपी है जीएनपी में, इस जीएनपी में जो है क्या जोड़ने पर, जोड़ने पर या घटाने पर, विदेशी आय है उसको जोड़ेंगे या घटाएंगे उससे क्या प्राप्त होगा? तो जीडीपी। तो हमेशा याद रखिएगा कि जब भी जो है नेशनल, जिसे जीएनपी, एन का मतलब हो गया नेशनल, राष्ट्र से, अगर राष्ट्र से, एंड डी का मतलब आपको पता ही है डोमेस्टिक, जिसे हिंदी में बोलते हैं घरेलू, इंग्लिश में बोलते हैं इसको डोमेस्टिक एंड हिंदी में बोलते हैं इसको घरेलू। तो अगर जो है राष्ट्र से घरेलू निकालना है, अगर राष्ट्र से घरेलू निकालना है तो जो विदेशों से जो प्राप्त आय है उसको क्या करना पड़ेगा, उसको घटाना पड़ेगा, उसको ना कि जोड़ना पड़ेगा, तो उसे घटाना पड़ेगा, तभी जो है घरेलू प्राप्त होगा। तो ये दोनों पॉइंट याद रखिएगा। इसके पहले जो मैंने आपको बताया कि अगर ग्रॉस से नेट निकालना है तो डेप्रिसिएशन को घटाना पड़ेगा, और अगर जो है नेशनल से, राष्ट्र से अगर घरेलू निकालना है, डोमेस्टिक निकालना है, तो विदेशों से जो प्राप्त आय है उसको क्या करना पड़ेगा, उसे घटाना पड़ेगा, तभी जाकर जो है घरेलू या फिर डोमेस्टिक प्राप्त होगा। तो चलिए हम ऑप्शन देखते हैं एंड then उसके बाद राइट आंसर देखते हैं। तो इसमें क्या पूछा है कि आपको इसमें राइट वाला बताना है। तो देखिए मैंने आपको बताया कि जीडीपी में से घिसावट डेप्रिसिएशन घटाने पर जो है एनडीपी प्राप्त होता है, मतलब ग्रॉस से अगर नेट निकालना है तो डेप्रिसिएशन को घटाना पड़ेगा, ये एकदम करेक्ट है। एंड जीएनपी में विदेशी से प्राप्त आय जोड़ने पर जीडीपी प्राप्त होता है, ये जो है गलत है, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया कि अगर राष्ट्र से, नेशनल से घरेलू निकालना है तो विदेशों से प्राप्त आय को घटाना पड़ेगा, ना कि जोड़ना पड़ेगा, तो ये गलत है। एंड सी, प्रति व्यक्तिगत आय राष्ट्रीय आय में कुल जनसंख्या के भाग से प्राप्त होता है, तो ये भी इसमें सही है और आपको सही वाला ही बताना है। तो इसमें दो ऑप्शन सही है, option number A and C, तो डी वाला जो होगा वो सही हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ए और सी, इसमें दोनों सही है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्न में से असुमेलित बताना है आपको, मतलब जिसकी मैचिंग जो है, जिसका मिलान जो है सही नहीं है, तो आपको इसमें गलत वाला बताना है। तो इसीलिए जो है ये चार क्वेश्चन है, मैंने इसको इसलिए लिया है क्योंकि इस जो चार ये हैं ये हमेशा जो है रिपीट होते हैं एग्जाम में, और इन चारों के द्वारा मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर पाऊंगी। तो पहला ऑप्शन देखिए, अनुच्छेद, अनुच्छेद इकसठ, अनुच्छेद इकसठ जो है राष्ट्रपति पर महाभियोग, महाभियोग को इंग्लिश में बोलते हैं इम्पीचमेंट, इम्पीचमेंट इसका मतलब होता है महाभियोग, तो ये एकदम राइट है। राष्ट्रपति पर जो महाभियोग है वो किस अनुच्छेद में है, तो अनुच्छेद इकसठ में है, ये एकदम करेक्ट है। एंड अनुच्छेद बहत्तर, ऑप्शन नंबर बी, राष्ट्रपति द्वारा क्षमादान, ये भी एकदम करेक्ट है। जो राष्ट्रपति हैं ये जो है मृत्यु, जो मृत्यु दंड है, मृत्यु दंड एंड कोर्ट मार्शल, ये भी याद रखिएगा, कोर्ट मार्शल। राष्ट्रपति जो है अनुच्छेद द्वारा क्षमादान जो है अनुच्छेद बहत्तर में है, और राष्ट्रपति जो है मृत्यु दंड को क्षमा कर सकते हैं, और राष्ट्रपति जो है कोई भी कोर्ट मार्शल है उसको भी क्षमा कर सकते हैं। तो ये दोनों चीज़ याद रखिएगा। बट जो राज्यपाल हैं, राज्यपाल, याद रखिएगा, राज्यपाल जो है ऐसा नहीं कर सकते हैं, मतलब राज्यपाल जो है मृत्यु दंड को क्षमा नहीं कर सकते हैं, ना ही कोर्ट मार्शल को। ये दोनों चीजें कौन कर सकता है? राष्ट्रपति द्वारा क्षमादान अनुच्छेद 72 में है और ये दोनों चीज जो है राष्ट्रपति ही कर सकते हैं, मृत्यु दंड को भी एंड कोर्ट मार्शल को भी। और राज्यपाल का अनुच्छेद याद रखिएगा, अनुच्छेद 161, 161, ये अनुच्छेद है राज्यपाल का, तो ये इसमें सही है। एंड सी अनुच्छेद 123 राष्ट्रपति की अध्यादेश शक्ति, ये भी एकदम करेक्ट है। एंड डी अनुच्छेद 213 राष्ट्रपति की कार्यपालिका शक्ति, ये इसमें गलत है, क्योंकि जो राष्ट्रपति की कार्यपालिका शक्ति है वो किस अनुच्छेद में है? वो है अनुच्छेद 53। अनुच्छेद 53 में जो है राष्ट्रपति की कार्यपालिका शक्ति है। एंड अनुच्छेद 213 में क्या है? तो जो अनुच्छेद 213 है उसमें राज्यपाल, अगर यहाँ पर राज्यपाल लिखा होता तो ये करेक्ट हो जाता। राज्यपाल की जो अध्यादेश शक्ति है वो किस अनुच्छेद में है? तो वो है अनुच्छेद 213। एंड राष्ट्रपति की कार्यपालिका शक्ति वो है किस अनुच्छेद में? अनुच्छेद 53। तो देखिए आपको ये दोनों चीजें इससे सीखने को मिली। तो चलिए मैं आपको एक बार इसको एक्सप्लेन करती हूँ। अनुच्छेद 61 राष्ट्रपति पर महाभियोग इंपीचमेंट, अनुच्छेद 72 राष्ट्रपति द्वारा क्षमादान एंड ये मृत्युदंड और कोर्ट मार्शल को जो है क्षमा कर सकते हैं, बट राज्यपाल ऐसा नहीं कर सकता है। और राज्यपाल का अनुच्छेद है 161। अनुच्छेद 123 राष्ट्रपति की अध्यादेश शक्ति एंड अनुच्छेद 213 ये राष्ट्रपति की नहीं है, राज्यपाल की कार्यपालिका, सॉरी राज्यपाल की जो अध्यादेश शक्ति है वो अनुच्छेद 213 में है एंड राष्ट्रपति की जो कार्यपालिका शक्ति है वो किस में है? अनुच्छेद 53। तो ये इसमें गलत, इसमें पूछा था कि असुमेलित कौन सा मिलान सही नहीं है, तो इसका राइट आंसर होगा option number D. Next question, question number 6, चीन की मुद्रा को किस नाम से जाना जाता है? तो मैंने जो इसमें ऑप्शन लिया है उसके थ्रू मैं आपको सारे बता दूंगी। तो देखिए जो टका है, टका जो है ये कहाँ की करेंसी है? ये है बांग्लादेश। बांग्लादेश, बांग्लादेश की जो मुद्रा है उसका क्या नाम है? टका, जिसे बोलते हैं करेंसी, याद रखिएगा। एंड बी पीसो, पीसो जो है कहाँ की मुद्रा है? तो पीसो जो है ये फिलीपींस की है। पीसो जो है कहाँ की मुद्रा है? तो ये है फिलीपींस की करेंसी है, फिलीपींस की मुद्रा है। एंड येन कहाँ की है? तो येन जो है वो जापान की मुद्रा है। येन कहाँ की है? जापान की मुद्रा है। एंड युआन या फिर जिसे रेमेनबी भी बोलते हैं, कोई भी लिखा हुआ आ सकता है तो आप कंफ्यूज मत होना, रेमेनबी, युआन या रेमेनबी ये कहाँ की करेंसी है? मुद-, जिसे मुद्रा बोलते हैं, तो ये है चीन की।
तो चीन की मुद्रा क्या है? युआन या फिर रेमेनबी। तो इसमें पूछा था कि चीन की मुद्रा को किस नाम से जाना जाता है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी युआन, ये इसमें करेक्ट है, या फिर जिसे रेमेनबी भी कहते हैं। अब चलिए कुछ और भी हम करेंसी देखते हैं जो इंपॉर्टेंट है। तो देखिए जो म्यांमार है, म्यांमार की जो करेंसी है या फिर जिस मुद्रा है उसे बोलते हैं क्यात। म्यांमार का है क्यात एंड वेनेजुएला का है वोलीवर, याद रखिएगा। वेनेजुएला का जो मुद्रा है या फिर करेंसी है उसे बोलते हैं बोलीवर। और ईरान की जो नई करेंसी है या फिर मुद्रा वो क्या है, ये नई है, याद रखिएगा इसलिए टोमान। तो ईरान की नई मुद्रा क्या है? टोमान। म्यांमार का है क्यात, वेनेजुएला का है बोलीवर एंड ईरान का है टोमान। तो ये था इसमें करेंसी। आप इस सारे करेंसी को याद रखिएगा, कोई भी एग्जाम में कोई भी एक पूछ सकता है, ये तो हमें नहीं पता, तो इसलिए जो इंपॉर्टेंट है वो मैंने आपको बता दिया है। एंड क्वेश्चन नंबर सेवन, कॉफ़ी के बागानों को किस देश में फजेंडा कहा जाता है? तो देखिए जो कॉफ़ी के बागान है उसको जो है ब्राज़ील में, इसका राइट आंसर होगा ब्राज़ील। ब्राज़ील में जो है कॉफ़ी के बागान को क्या कहा जाता है? फजेंडा वहां पर कहा जाता है। एंड ये इसका राइट आंसर होगा। अर्जेंटीना में जो घास के मैदान है उसे क्या कहा, उसे क्या कहते हैं? पंपाज। जो अर्जेंटीना के जो घास के मैदान है उसे पंपास कहते हैं, ये मैंने आपको पहले भी कई बार बताया है। And South Africa, South Africa के जो घास के मैदान है उसे कहते हैं वेल्ट्स। एंड ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के जो घास के मैदान है उसे क्या कहते हैं? डाउन्स। तो ये भी याद रखिएगा। और कॉफ़ी के बागान जो है किस देश में फजेंडा कहा जाता है, तो वो है ब्राज़ील। अब देखिए मैं आपको इसमें ये बताना चाहूँगी कि जो कॉफ़ी के जो, अ, कॉफ़ी बंदरगाह है, ये भी याद रखिएगा, जो कॉफ़ी बंदरगाह, कॉफ़ी बंदरगाह जो है साओ पोलो और सेंटोस के, सेंटोस में है। और ये कहाँ पर है ये दोनों, तो मैं यहाँ पर आपको लिख के बता रही हूँ, Sao Paulo, Sao Paulo and Santos. Sao Paulo और सेंटोस ये कहाँ पर है, तो ये दोनों जो हैं ब्राज़ील के अंदर ही हैं, ये भी याद रखिएगा। तो कॉफ़ी के जो बंदरगाह हैं वो कहाँ पर हैं? साओ पोलो और सेंटोस के अंदर, जो कि ब्राज़ील में है, वहाँ पर स्थित है। और कॉफ़ी उत्पादन में जो है ब्राज़ील, ध्यान से देखिएगा, जो कॉफ़ी उत्पादन है उसमें विश्व में पहले स्थान पर है। ये जो ब्राज़ील है वो पूरी दुनिया में, पूरे वर्ल्ड में जो है कॉफ़ी उत्पादन में ब्राज़ील जो है पहले स्थान पर है। और ब्राज़ील जो है आपको पता होगा कि क्षेत्रफल, क्षेत्रफल और जनसंख्या दोनों में कौन से स्थान पर है? पांचवें स्थान पर है। तो ब्राज़ील जो है कॉफ़ी उत्पादन में विश्व में पहले स्थान पर है और क्षेत्रफल और जनसंख्या में जो है ब्राज़ील वो पांचवें स्थान पर है। और ब्राज़ील में ही जो कॉफ़ी के बागान है उसे क्या कहते हैं? फेजेंडा कहा जाता है। एंड ब्राज़ील में एक नदी है, कौन सी नदी है?
ब्राजील में जो है एक नदी है अमेज़न नदी, आपको पता होगा अमेज़न नदी है जो कि ब्राजील में है। और यहाँ पर जो घास के मैदान है, घास के मैदान जो है उस, उसे क्या कहा जाता है? सेल्वॉज। ये नाम याद रखिएगा, जो घास के मैदान है उसको क्या कहते हैं? सेल्वॉज। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर पूछा था इसमें कि कॉफ़ी के बागानों को किस देश में फेजेंडा कहा जाता है, तो वो कहते हैं हम ब्राज़ील में। और इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते थे वो सारे मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर एट, भूटान को किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए सारे जो है क्वेश्चन ही है, तो मैं आपको बताती जाती हूँ एक एक। सबसे पहले देखिए जो सुकुमारों का देश है जापान को कहते हैं, सुकुमारों का जो देश है वो जापान को कहते हैं। और जापान को ही जो है सूर्योदय का देश, सूर्योदय का देश भी कहते हैं, जिसे हम निप्पन भी बोलते हैं, निप्पन। तो देखिए सुकुमारों का जो देश है वो जापान को कहते हैं और जापान को ही सूर्योदय का देश भी कहते हैं। एंड प्यासी भूमि का देश ये किसे कहते हैं? ये कहते हैं ऑस्ट्रेलिया को। प्यासी भूमि का जो देश है वो ऑस्ट्रेलिया को कहते हैं। एंड नहरों का देश आप सबको पता है, ये कहते हैं पाकिस्तान को। पाकिस्तान को क्या कहते हैं? नहरों का देश। और लैंड ऑफ थंडरबोल्ट ये किसे कहते हैं? भूटान को। तो मैंने इस क्वेश्चन के थ्रू आपको अलग-अलग जो क्वेश्चन बन सकते थे वो सारा समझा दिया है। तो देखिए एक बार हम इसे देखते हैं। मैंने आपको बताया सुकुमारों का देश किसे कहते हैं, तो वो कहते हैं जापान को। प्यासी भूमि का देश किसे कहते हैं? ऑस्ट्रेलिया को। नहरों का देश किसे कहते हैं? तो नहरों का देश पाकिस्तान को। एंड भूटान क्वेश्चन में पूछा था कि भूटान को किस नाम से जाना जाता है, तो इसका राइट आंसर होगा option number D, land of thunderbolt, ये इसमें राइट है। और एक चीज और मैं आपको बताना चाहूंगी, जो झीलों का देश है, झीलों का देश किसे कहते हैं? तो ये कहते हैं फिनलैंड को। ये भी याद रखिएगा, फिनलैंड को जो है झीलों का देश किसे कहा जाता है? तो फिनलैंड को। और इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एट का लैंड ऑफ थंडरबोल्ट। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर नाइन, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार कहाँ प्रदान किया जाता है? तो सबसे पहले आप देखिए कि जो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार है इसे हम बोलते हैं एशिया का नोबेल अवार्ड। जो एशिया का नोबेल पुरस्कार होता है या फिर एशिया का जिसे इंग्लिश में बोलते हैं एशिया का नोबेल अवार्ड, वो किसे कहते हैं? एशिया का नोबेल अवार्ड जो है रेमन मैग्सेसे पुरस-, रेमन मैग्सेसे को बोलते हैं एशिया का नोबेल अवार्ड। और एक सबसे पहले किसे मिला था, किस भारतीय को मिला था? तो जो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार है जिस पहले भारतीय को 1958 में मिला था, किसे? विनोबा भावे को। विनोबा भावे सबसे पहले जिसे मिला था वो थे विनोबा भावे। ये पहले भारतीय हैं जिन्हें 1958 में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार जो कि एशिया का नोबेल अवार्ड है वो इन्हें मिला था। एंड विनोबा भावे के ही द्वारा एक आंदोलन भी चलाया गया था, आपको याद होगा, वो है भूदान आंदोलन।
भूदान आंदोलन पूछता है कि विनोबा भावे के द्वारा एक आंदोलन चलाया गया था, उसका क्या नाम है? तो वो है कौन सा है? भूदान आंदोलन। इनको जो है 1958 में एशिया का नोबेल अवार्ड रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला था, तो याद रखिएगा। एंड जो है ये स्टॉकहोम, स्टॉकहोम में जो है नोबेल अवार्ड दिया जाता है, यहाँ पर नोबेल अवार्ड दिया जाता है। और स्वीडन की राजधानी है, स्वीडन की राजधानी कौन सी है? तो स्वीडन की राजधानी है स्टॉकहोम। स्वीडन की जो, स्वीडन की जो राजधानी है वो है स्टॉकहोम। एंड ओस्लो में क्या दिया जाता है? तो ओस्लो में जो है शांति का नोबेल पुरस्कार। ये सारी पॉइंट आप कॉपी में लिख लीजिएगा। शांति का जो नोबेल अवार्ड है, शांति का जो नोबेल पुरस्कार है वो ओस्लो में दिया जाता है। और नॉर्वे की राजधानी क्या है? नॉर्वे की राजधानी वो है ओस्लो। नॉर्वे की जो कैपिटल है उसका नाम है ओस्लो, और यहीं पर जो है शांति का नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। और क्वेश्चन में ये पूछा है कि रेमन मैग्सेसे पुरस्कार कहाँ प्रदान किया जाता है? तो वो दिया जाता है मनीला में। मनीला जो कि कहाँ पर है? फिलीपींस के अंदर है। मनीला कहाँ पर है? ये है फिलीपींस के अंदर, और यहीं पर जो है रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया जाता है। और लॉस एंजल्स, जो लॉस एंजल्स है वो है अमेरिका में, अमेरिका में स्थित है लॉस एंजल्स, और यहाँ पर ऑस्कर अवार्ड। ये सारे पुरस्कार जो है मैं लिखा रही हूँ आपको, आप इसे कॉपी में नोट कर लेना, क्योंकि कोई भी ऑस्कर अवार्ड का नाम पूछ देता है और फिर पूछता है कि ये किससे रिलेटेड है। तो लॉस एंजल्स जो कि अमेरिका में है, यहाँ पर ऑस्कर पुरस्कार दिया जाता है। और मनीला में ही Asian development bank, Asian development bank, इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है? वो मनीला में ही है। और मनीला में ही अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र, ये इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं इसे लिखा रही हूँ, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान, अनुसंधान केंद्र, ये कहाँ पर स्थित है? तो ये है मनीला में ही है। तो ये देखिए मनीला से तीन चीज़ें मैंने आपको बताई कि मनीला में जो है रेमन मैग्सेसे पुरस्कार जो है, जो कि एशिया का नोबेल अवार्ड है, ये मनीला में दी जाता है, दिया जाता है। मनीला जो है फिलीपींस के अंदर है। मनीला में जो है एशियन डेवलपमेंट जो बैंक है उसका हेडक्वार्टर यहीं पर है। एंड मनीला में ही अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र स्थित है। तो ये सारी बातें आप याद रखिएगा। एंड डी लॉस एंजल्स जो कि अमेरिका में है, यहाँ पर ऑस्कर अवार्ड दिया जाता है। और यहीं पर जो है स्वामी विवेकानंद, आपको पता होगा जो स्वामी विवेकानंद योग विश्वविद्यालय है, स्वामी विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद योग जो विश्वविद्यालय है वो कहाँ पर स्थित है? तो वो लॉस एंजल्स अमेरिका में है। तो ये सारी बातें आप याद रखिएगा और इसका राइट आंसर होगा option number C Manila. And आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में कितने राज्यों का लिंगानुपात, लिंगानुपात का मतलब आपको पता होगा सेक्स रेशियो, लिंगानुपात जो है एक हज़ार से अधिक है। तो देखिए सबसे पहले जो दो हज़ार की जनगणना, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं सेंसस, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं सेंसस, तो दो हज़ार ग्यारह की जो जनगणना हुई थी उसके आयुक्त कौन थे? तो उसके आयुक्त जो हैं चंद्रमौली। इसके जो आयुक्त हैं वो थे चंद्रमौली। और दो हज़ार ग्यारह की जो जनगणना है इसकी थीम क्या थी, ये भी आपको याद रखना है। जो इसकी थीम है वो है our census our future, our census, our census our future, ये इसकी क्या है, थीम है। ये थीम जो है एग्जाम में जरूर पूछता है और आयुक्त भी, तो याद रखिएगा आयुक्त थे चंद्रमौली। एंड दो हज़ार ग्यारह की जो जनगणना हुई उसका थीम क्या था, आर सेंसस आर फ्यूचर. तो ये सारी बातें आप याद रखिएगा। अब देखिए मैं आपको लिंगानुपात जो कि सेक्स रेशियो मैं उसमें आपको बताती हूँ। मैक्सी-, मैक्सिमम सबसे ज़्यादा कहाँ पर था, तो सबसे ज़्यादा जो सेक्स रेशियो है वो पहले स्थान पर कौन है, तो वो है केरल। मैक्सिमम आपको मैं, मैक्सिमम आपको मैं बता रही हूँ। एंड दूसरे पे कौन है, तमिलनाडु। ये क्या है, ये मैक्सिमम है। तो सबसे अधिक सेक्स रेशियो में पहले स्थान पर है केरल एंड दूसरे पे है तमिलनाडु। और देखिए जो तमिल, जो केरल है वो पूरे भारत में, पूरे भारत में जो है एकमात्र राज्य है। केरल जो है ये पूरे भारत में एकमात्र राज्य है जिसका सेक्स रेशियो जो है एक हज़ार से अधिक है। एक हज़ार से अधिक है, कितना है, एक हज़ार चौरासी। ये नंबर आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आप इतना याद रखिएगा कि पूरे भारत में सिर्फ और सिर्फ एक ही राज्य है जिसका लिंगानुपात सेक्स रेशियो जो है एक हज़ार से अधिक है। और सबसे कम किसकी है, सबसे मिनिमम, तो वो है हरियाणा। हरियाणा की जो सेक्स रेशियो है वो सबसे ज़्यादा जो है पूरे भारत में सबसे कम है। तो राज्य में तो केरल है सबसे पहले पे, बट अगर क्वेश्चन में ये पूछे कि केंद्र शासित प्रदेश, तो क्या कोई केंद्र शासित प्रदेश है जिसका जो सेक्स रेशियो है वो एक हज़ार से अधिक है, यूनियन टेरिटरीज, तो हाँ है, वो है पुदुचेरी। जो पुदुचेरी है, पुदुचेरी की जो सेक्स रेशियो है वो है, वो भी एक हज़ार से अधिक है। और ये क्या है, यूनियन टेरिटरी, जिसे हिंदी में बोलते हैं केंद्र शासित प्रदेश। तो याद रखिएगा, राज्य वाला भी याद रखिएगा, पुदुचेरी वाला भी। एंड सबसे कम हरियाणा में है, सबसे मैक्सिमम सबसे ज़्यादा जो है केरल में है। तो देखते हैं क्वेश्चन में, क्वेश्चन में ये पूछा है कि जो दो हज़ार ग्यारह की जनगणना है उसके अनुसार भारत में कितने राज्यों का लिंगानुपात सेक्स रेशियो एक हज़ार से अधिक है, तो वो केवल एक है।
ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, क्यों, क्योंकि जो केवल एक राज्य है उसी का सबसे अधिक है और सबसे कम हरियाणा का है। एंड मैंने आपको बताया यूटी में क्यों, यूटी में कौन है, तो वो है पुदुचेरी। तो ये था आज का इसका पूरा एक्सप्लेनेशन। आई होप आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आई होंगी और जो भी चीज़ें मैं आपको डेली पढ़ा रही हूँ ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें polity, history, geography, civics, science सारे क्वेश्चन जो है मैं आपको डे बाय डे कराऊंगी, तो इसलिए आप पूरा वीडियो जो है हर दिन देखिए, नहीं तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। एंड इसके सब, इसके साथ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रिवीजन। रिवीजन जो है किसी भी चीज़, किसी भी एग्जाम को मैंने पहले भी आपको बताया कि अगर रिवीजन टाइम टू टाइम नहीं करेंगे तो पीछे का पढ़ा हुआ सारा भूल जाएगा। तो ये जो भी क्लासेस चल रही हैं स्टैटिक्स की, इसका मैंने प्लेलिस्ट भी बनाया हुआ है, आप वहाँ पर भी जाकर एक साथ ही सारे क्लासेस देख सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो मुझे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताना। एंड फिर कल मैं आपके साथ मिलूंगी ऐसे ही नए क्वेश्चन के साथ जो कि एग्जाम में बहुत ज़्यादा जो है आपको देखने को मिलेगा। तो वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर कर दीजिएगा एंड चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, नहीं तो नोटिफिकेशंस आपको नहीं मिल पाएगा। GK classes always with you. Thanks for watching.